इसमें हम डिफरेंस देखेंगे थायराइड और पैराथायराइड में। थायराइड ग्रंथि गर्दन में श्वास नली के अगले भाग पर पृष्ठ पार्श्व में स्वर यंत्र के पार्श्व भाग पर स्थित होती है। ठीक है, यह थायराइक्साइन हार्मोन का स्राव करती है और यह मेटाबॉलिज्म नियंत्रक का भी काम करती है। इसका मुख्य प्रभाव ऊर्जा उत्पन्न करने वाली ऑक्सीकृत प्रक्रियाओं की गति को तीव्र करना है, इसका मुख्य कार्य है। और आयोडीन की उपयुक्त मात्रा इस ग्रंथि की सक्रियता के लिए आवश्यक है। यानी कि ये थायराइड पैराथायराइड है, इसकी जो नियंत्रित काम के लिए उपयुक्त मात्रा में आयोडीन की भी आवश्यकता पड़ती है। अगर आयोडीन की कमी हो जाए तो इसमें जड़ वामनता, मिक्सिडिमा, गलगंड तथा हाशिमोटो जैसे रोग जो हैं, डिसीज हैं, वो उत्पन्न हो जाते हैं। पैराथायराइड ग्रंथियां थायराइड ग्रंथि की पृष्ठ सतह में धंसी रहती है। इनसे स्रावित हार्मोन को पैराथार्मोन कहते हैं। यह शरीर में कैल्शियम व फास्फोरस की मात्रा का नियमन करता है। यह आंत की दीवारों तथा वृक्क नलिकाओं द्वारा कैल्शियम की अवशोषण गति को बढ़ाता है। इसकी कमी से टिटैनी रोग तथा अधिकता से ऑस्टियोपोरोसिस रोग हो जाता है।